हलो फ्रेंडस जैन्स कि शब्विर उस्यन इंड वाचिघ फीज़ियो और टॉक्ड दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं !! लिंब लेंध डेिस्क्रेंशी ॐ आज की विडियो में कि थ्यूच्रिया है कि दोस्तो वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूले दोस्तो लिंब लेंथ डिस्क्रिप्रेंसी दो तरीके से होती है पहली जिसको हम बोलते है true limb length discrepancy और दूसरी होती है functional limb length discrepancy तो जो true limb length discrepancy होती है वह होती है हमारी anatomic की वяд coloring butt अगर short height में है अगर आपकी femur छोती है या टी-bia छोती है तो उसकी वजहिसे जो limb length dysparency होगी उसको हम बोलते है true limb length discrepancy या anatomical limb length discrepancy जो functional limb length discrepancy होती है वो होती है आपके compensation की वज़े से या तो posture या abnormal position की वज़े से तो अगर आपको पता करना है apparent discrepancy को तो आप कैसे measure करेंगे तो measure करने के लिए आप सबसे पहले patient को supine position में couch पर लेटाएंगे उसके बाद उसकी belly से यह जो हम बात कर रहे हैं वो कर रहे है apparent discrepancy के बारे में तो apparent discrepancy को पता करने के लिए आप measuring tape का एक end patient की belly पर रखेंगे और दूसरा end malluless पर रखेंगे affected और non affected side दोनों को आप measure करते हैं तो उससे आपको पता चलेगी apparent discrepancy अब आपको true limbland discrepancy पता करनी है तो उसके लिए आप क्या करेंगे patient की anterior superior iliac spine को palpate करेंगे ASIS को palpate करने के बाद measuring tape का एक end ASIS पर रखेंगे और दूसरा end medial malluless पर रखेंगे और ASIS से medial malluless तक की distance से उसको आप measure करेंगे इसी तरीके से affected और non affected side दोनों को आपको measure करना है जिससे आपको true limbland discrepancy पता चल जाएगी तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरीके से आपको true limbland discrepancy आपको measure कर सकते हैं leg length test के माध्यम से तो दोस्तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी नीचे comment section में बताना बिल्कुल ना भूलें अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें share करें subscribe करें thank you for watching physio talk